स्वामी विवेकानंद का अपने गुरु श्री ramkrishna paramhans से एक अद्भुत रिश्ता था कि गुरु शिष्य परंपरा का अद्भुत उदाहरण है। स्वामी विवेकानंद जिज्ञासु प्रवृत्ति के थे। ईश्वर को लेकर, सृष्टि को लेकर उनके मन में प्रश्न उठते, वास्तव में कौन है जो इस ब्रह्मांड को चलाता है? कौन है जो इस ब्रह्मांड को नियंत्रित कर रहा है? ईश्वर को लेकर, धर्म को लेकर जो शिक्षा मैं ग्रहण कर रहा हूँ वह कहीं औचित्य विहीन तो नहीं। उनकी इस अद्भुत सोच और जिज्ञासा की वजह से उनके आध्यात्मिक ज्ञान की चर्चा लोगों में हो रही थी, किंतु उन्हें यह जिज्ञासाएँ अधीर बना रही थीं। इस जगत को संचालित कौन कर रहा है, उसका रूप क्या है, मानव जीवन का अभिप्राय क्या है, जानने के लिए वे बहुत से लोगों से मिलते। लोग उन्हें अपने तरह से को समझाने की कोशिश करते, किंतु उन्हें कोई भी तर्क या तथ्य उनकी जिज्ञासाओं को शांत नहीं कर पा रहे थे। ऐसे में लोगों ने उन्हें श्री ramkrishna paramhans से दक्षिणेश्वर में मिलने को कहा। श्री रामकृष्ण उनसे मिलकर इतने प्रसन्न हुए जैसे उन्हें हमेशा से जानते हों। किंतु स्वामी विवेकानंद की रामकृष्ण पर श्रद्धा और विश्वास अचानक नहीं हुआ। वह यह भी मानने को तैयार नहीं थे कि यह विचित्र सी बातें करने वाला पुरुष ज्ञानी या ईश्वरदर्शी हो सकता है। किंतु लगभग तीन वर्षों तक उनके साथ करने के पश्चात उन्हें रामकृष्ण की आध्यात्मिक शक्ति, शिशुवत भावनाएँ, त्याग की प्रवृत्ति तथा निश्चल प्रेम ने उन्हें बाँध लिया और फिर यह संबंध इतना गहरा हुआ कि रामकृष्ण के प्रति उनकी भक्ति और निष्ठा गहरी होती चली गई। श्री रामकृष्ण भी जानते थे कि स्वामी विवेकानंद यानी कि नरेंद्रनाथ देव शक्ति के संपन्न साधक हैं। उनके इन गुणों को जानते हुए ही उन्होंने स्वामी विवेकानंद को आध्यात्मिक राह का पथिक बनाया और अपना सर्व ज्ञान उन्हें देकर महासमाधि में विलीन हो गए। उनके चले जाने के पश्चात स्वामी विवेकानंद द्वारा कहे गए ये शब्द गाए गीत सुनाते तुम आए का हिंदी अनुवाद है, गाता हूँ गीत तुम्हें सुनाने को, उस कविता का ही भाग है। बाल केली करता हूँ तुमसे और क्रोध करके देव तुमसे किनारा कर जाना चाहता हूँ, कभी चाहता हूँ किंतु निशा काल में शैया के शिरोभाग में देखता हूँ तुमको खड़े हुए, चुपचाप आँखें छलछलाई हुई हेरते रहे तुम मेरे मुख की ओर। उसी समय बदल जाता है भाव मेरा, पैरों पर पड़ता हूँ पर क्षमा नहीं माँगता, तुम नहीं करते रोष, पुत्र हूँ तुम्हारा, कहो और कोई कैसे इस प्रगल्भता को सहन कर सकता है। प्रभु हो तुम मेरे, तुम प्राण सखा हो मेरे, कभी देखता हूँ तुम मैं हूँ और मैं तुम हो।